अपरितियां गुजरात मा एक बहु जुनू भजन है गुरू तारो पार न पायो गुरू तारो पार न पायो आ पृत्वीना मालिक कौन तमेरे तारो तो अमे तरिये गुरू तारो पार न पायो गुरू का कोई पार नहीं पा सकता गुरु गुरु पूरे जगत का होता है और उस संतियात कहा इस धर्ती के बादशाह कौन है धर्ती का माली कौन है धर्ती का बादशाह गुरु है वो तारेंगे तब तरेंगे वाकि हमारे अंदर आपुर्ण मालम अचलम प्रविष्ठम गीता में कृष्ण कहता है कि महासागर में यदि कोई डूब जाए कितना भी स्विमिंग आता हो वो महासागर को पार नहीं कर सकता वहां से बचने के लिए किसी की सहाईता की आवशकता है और वो है गुरू जब तक गुरू हमारा आथ न पकड़े जब तक गुरू कृपा न करे ये भुषागर में से हम बच नहीं सकते और मैं मेरी बात करूँ मैं तो गुरू से भी आदमी मुझे तो बड़ा विश्वास गुरू के उपर गुरू कृपा ही केवलम सिश्यस्य परममंगलम गुरू की कृपा से ही सिश्य का मंगल हो सकता है गुरू माने बड़ा लगू माने छोटा अब गुरू के बारे में बहुत कुछ बोला जा सकता है और गुरू भी चार प्रकार के होते हैं और चारो चार गुरू होने चाहिए क्या क्या कह रहा हूँ खास करके इस कौन के भक्तों के लिए गुरू चार प्रकार के चार वृत्ती होती है और चारो चार वृत्ती होनी चाहिए वो चार वृत्ती कौन सी है एक है दिख्षा गुरू गुरू का एक काम क्या है कि वो दिख्षा दे और परंपरा में जोड़े भगवान के साथ संबंद करा है एक लेकिन गुरू का काम मात्र दिक्षा देना ही नहीं है उसी के साथ साथ वो सिक्षा भी दे हो सकता है कभी कभी दिक्षा गुरू दिक्षा ही दे सकता है सिक्षा देने का टाइम नहीं होता तो उस थीति में हमें कोई और एक सिक्षा गुरू बनाना होगा मेरी बाद समझने का प्रयास कीजिएगा और गुरू की तिसरी वुरुत्ती है पथ प्रदर्शक गुरू, मार्ग दर्शक गुरू जो मार्ग दर्शन करे और चोथा शास्त्रिय गुरू जो शास्त्र का ग्यान प्रदान करे ये चार चीज किसी एक में होना तब वो पूर्ण गुरू माना जाता है चार चीज कौन सी? दिक्षा दे, शास्त्र का ग्यान दे, सिक्षा दे और पर्दर्शक करे ये चारो एक में हो तब पूर्ण गुरू लेकिन कल्यूग में प्रभुपाद के बाद ये चारो चीज प्रभुपाद में थी प्रभुपाद के बाद ये चार चीज एक में कहीं नहीं देखी गई है प्राया कुछ लोग हो सकते हैं पहुंचे हुए तो उस स्थिति में क्या करना चाहिए प्रभुपाद यदि हमारे गूरु होते तो चारों चीज हो गई होती लेकिन वो नहीं है तो दिख्षा गूरु तो दिख्षा देकर चले जाता है और एक साल के बाद फिर एक बार दर्शन होता है फिर चले गए अब वहाँ सिख्षा का तो कोई प्रशन ही नहीं है तो उस थीति में कोई सिख्षा गूरु भी होना चाहिए और सिख्षा गूरु सिख्षा देता है लेकिन उस समय शास्त्र का ग्यान देने वाला भी कोई गूरु होना चाहिए एक में यदि ये चारो कारिया है तो एक गुरू काफी है दो में यदि ये चार पुर्णों होते हैं तो दो और एक एक करके चार में चार होते हैं तो वो चारो को गुरू कहा जा सकता है और याद रहे चारो की महिमा उतनी ही महान है हमारा तो क्या न है दिक्षा लेली हमने गुरू कर लिये हैं अब गुरू अपने स्थान पर हम हमारे स्थान पर साल में एक बार मिल लेता हैं दर्शन कर लेता हैं वो अपने स्थान पर हमारे स्थान पर और फिर उदंड बन जाते हैं गुरू के नाम पर गूरू शब्द में खास करके इसकोन के भक्तों को कह रहा हूँ गूरू शब्द जब हम बोलते हैं न तो ये चार चीज बाहर आनी चाहिए दिक्षा, सिख्षा, पत्पदशक और शास्त्र क्या ये चारों मिल रहा है तब उसको स्प्लीट करो और स्प्लीट करके चार गूरू ढूंडो और उनके मार्ग दर्शन में रहो नहीं तो हमने यह भी देखा है कि पचास-पचास साल से दिक्षा ले रखी है लेकिन जीवन में कोई प्रोग्रेस नहीं क्योंकि बस यही मानते हैं कि दिक्षा हो गई तो बस नहीं दिक्षा के साथ सिक्षा चाहिए शास्त्र का ग्यान चाहिए मार्ग दर्शन चाहिए है नहीं